नमस्कार दोस्तों, आज हम बात करेंगे महिलाओं को मिलने वाले पंद्रह सौ रुपये की। सरकार सभी महिलाओं को प्यारी बहन योजना के अंतर्गत हर महीने पंद्रह सौ रुपये देगी। इस योजना का लाभ परिवार की किन किन महिलाओं को मिलेगा, कैसे योजना का लाभ लेना है, क्या परिवार की सभी महिलाओं को पंद्रह सौ रुपये मासिक मिलेंगे, अगर कोई विडो या विधवा है, अगर उनको पेंशन लगी है तो क्या उनको भी यह फॉर्म भरना है, क्या उनको भी यह राशि मिलेगी, फॉर्म कैसे भरना है, यह सब चर्चा हम इस वीडियो में करेंगे। अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको आने वाली योजनाओं का पता चल सके। सबसे पहले जान लेते हैं कि हिमाचल सरकार ने चुनाव से पहले हर महिला के खाते में पंद्रह सौ रुपये डालने का वादा किया था। फॉर्म आप स्क्रीन पर देख पा रहे होंगे। हिमाचल सरकार हर महीने पंद्रह सौ रुपये इनके खाते में डालेगी, यानी कि साल के पंद्रह सौ के हिसाब से कुल अट्ठारह हज़ार रुपये हर महिला को मिलेंगे, जो कि भविष्य में बढ़ते भी रहेंगे। अगर आपने यह फॉर्म अभी तक नहीं भरा है तो जल्द से जल्द ये फॉर्म भर दें। आप ये फॉर्म लोकमित्र केंद्र से भी ले सकते हैं और गवर्नमेंट की ऑफिशियल वेबसाइट से भी डाउनलोड कर सकते हैं। लिंक मैं आपको स्क्रीन पर दे दूंगा ताकि आपकी राशि आपके खाते में आ सके। अब हम बात करेंगे कि क्या परिवार की हर महिला को पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे। तो देखिए, इसका उत्तर है हाँ, क्योंकि अगर परिवार में कोई सरकारी नौकरी नहीं है, सहायता नहीं है, दिहाड़ीदार है, बीपीएल, आईआरडीपी या कोई विडो है, तो उन सभी को पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे। परिवार की सभी 18 वर्ष से अधिक आयु की महिलाओं को यह पंद्रह सौ रुपये मिलेंगे, यानी वर्ष के अठारह हज़ार से अधिक रुपये उन्हें मिलेंगे। अगर किसी विडो को पेंशन लगी है तो उनकी पेंशन जैसे एक हज़ार रुपये है तो पाँच सौ रुपये उनको एड ऑन कर दिए जाएंगे। इस तरह कुल पंद्रह सौ रुपये उनको मिलेंगे। दोस्तों, अब जान लेते हैं कि किन किन महिलाओं को यह राशि नहीं मिलेगी। जिनके परिवार से कोई सरकारी नौकरी या किसी अर्ध सरकारी नौकरी कॉन्ट्रैक्ट में है, जैसे आउटसोर्स कर्मी, भूतपूर्व सैनिक या ex army, ASHA worker, mid day meal या पेंशन भोगी, उन महिलाओं को यह राशि नहीं मिलेगी, क्योंकि इन्हें सरकार पहले ही वेतन दे रही है, इन्हें सैलरी मिलती है या पेंशन मिलती है। केवल कमज़ोर और गरीब महिलाओं जिनके परिवार से कोई सरकारी नौकरी में नहीं है, उन्हीं महिलाओं को यह राशि मिलेगी। वीडियो को लाइक, सब्सक्राइब करना ना भूलें ताकि आपको सरकारी योजनाओं का पता चल सके और आप उसका लाभ ले सकें। धन्यवाद।